मित्रों, पिछले वर्ष मैं अपने एक अंकल की रिटायरमेंट पार्टी में गया था। पहले उनके ऑफिस में भी एक विदाई पार्टी का छोटा सा प्रोग्राम था, उसके बाद रात को उनके घर पर एक पार्टी का आयोजन था। अंकल ने मुझे अपना करीबी समझते हुए मुझे अपने ऑफिस की विदाई पार्टी में भी बुलाया था। वहां मैं उनके साथ ही गया था। वहां पहुंचकर मैंने देखा कि वहां पहुंचने पर उनका अच्छा स्वागत हुआ, फूल मालाएं वगैरह उन्हें पहनाई गई। स्टाफ मेंबर्स की तरफ से उन्हें कुछ उपहार भी दिए गए। उसके बाद उनके स्टाफ मेंबर की तरफ से उनकी प्रशंसा में बारी बारी कुछ लोगों ने दो शब्द भी कहे और उनके नौकरी पेशा जीवन में उनके द्वारा किए गए कार्यों को सराहा गया और आने वाले जीवन के दिनों के लिए कुछ लोगों ने उन्हें अपने अपने सुझाव भी दिए। यह सब देखने के बाद मुझसे रहा न गया और मैं भी कुछ बोलना चाहता था। मैंने भी अनुमति लेकर उनकी प्रशंसा में दो शब्द कहे, लेकिन मैं ठहरा एक LIC agent. मौका मिलने पर एलआईसी की बात मुंह से निकली जाती है। वहां उपस्थित लोगों को संबोधित करते हुए मैंने बोला कि हमारे अंकल जी इतने वर्षों तक नौकरी करते हुए अपना योगदान इन्होंने अपना दिया, जिसके लिए सरकार की तरफ से तनख्वाह भी दी जाती रही। अब रिटायरमेंट पर भी सरकार की तरफ से कुछ पीएफ का पैसा मिलेगा और आने वाले दिनों में जीवन यापन के लिए पेंशन का प्रावधान भी सरकार ने किया है। अपने सभी मुलाजिमों को कितना सरकार ख्याल रखती है, लेकिन हर एक काम कुछ नियम कानून के तहत ही होते हैं। अब अंकल जी की पेंशन के रूप में इन्हें आधी सैलरी मिला करेगी, लेकिन अंकल के खर्चे तो उतने ही रहेंगे जितने पहले थे, बल्कि इस उम्र में शरीर बीमार भी रहने लगता है और दवा वगैरह का भी खर्चा होगा। अब तो अंकल को अपने आगे के खर्चों में कंजूसी करनी होगी और आधी तनख्वाह से ही गुजारा करना होगा। मित्रों, मैं इस समस्या के लिए अंकल के लिए ज्यादा कुछ तो नहीं कर सकता, लेकिन आप लोगों के लिए कुछ जरूर कर सकता हूं। मैंने वहां उपस्थित यंग लोगों को संबोधित करते हुए कहा, यदि आप लोग चाहें तो आप लोगों को अपनी रिटायरमेंट पर पूरी पेमेंट के साथ रिटायरमेंट आप ले सकते हैं। आपकी रिटायरमेंट पर आपकी पेमेंट आधी नहीं होगी बल्कि पूरी मिलेगी और इसके लिए मैं आपकी मदद कर सकता हूं। आप में से जो भी रिटायरमेंट के बाद पूरी पेमेंट लेना चाहता है वो मेरा ये नंबर नोट कर ले और अगले एक दो दिन में मुझे इस बारे में पूरी जानकारी लेने के लिए आप मुझे अगले एक दो, दो दिन में संपर्क कर लीजिए। मित्रों, आपको क्या लगता है किसी ने भी मुझे फोन किया होगा या नहीं?
क्या कोई ऐसा व्यक्ति है जो पूरी पेमेंट ना लेना चाहे? मित्रों, अगले दिन उनमें से कई लोगों के फोन आए और उनसे अलग अलग समय के अपॉइंटमेंट लेकर उनसे मिला और उन्हें एलआईसी के पेंशन प्लान की जानकारी दी। सबने तो पॉलिसी नहीं ली, लेकिन फिर भी कई लोगों ने पॉलिसी मुझसे पेंशन प्लान के रूप में ली। इस प्रकार से मैं एक रिटायरमेंट पार्टी के जरिए भी बीमा बेच पाया। मित्रों, इसी प्रकार हमें कोई ना कोई तरीका प्रोस्पेक्टिंग का ढूंढते रहना चाहिए। जब भी मौका मिले एलआईसी के लिए मुंह खोलना जरूरी है, बात करनी जरूरी है। आप भी इस सेल्स आइडिया को अपना सकते हैं, सफलता अवश्य मिलेगी। तो आप भी लोगों को रिटायरमेंट के बाद पूरी पेमेंट दिलवाइए ताकि उनका भी फायदा हो और लोगों का फायदा करवाओगे तो आपका अपने आप हो जाएगा। मित्रों, इस वीडियो में इतना ही। कल फिर मिलेंगे किसी नए सेल आइडिया के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।